हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका टारगेट आईएएस के यूट्यूब चैनल में। आज हम एक नया सेशन शुरू करने जा रहे हैं। ये सेशन होगा lucent का, lucent सामान्य ज्ञान। अपने आप में ये सामान्य अध्ययन की एक संपूर्ण पुस्तक है, ऐसा आप लोग सब जानते हैं और आपने और हम सब ने कई परीक्षाओं में इसको देखा है। ठीक है, तो इस सेशन में हम lucent सामान्य ज्ञान की एक सीरीज चालू करेंगे जिसमें नियमित एक वीडियो आपको दिया जाएगा और हम सोचेंगे और अपना पूरा प्रयास करेंगे कि इस वीडियो सेशन में lucent को शब्दशः आपको कुछ चित्रों, मानचित्रों और व्यक्तियों की एक चित्र रेखा या रूपरेखा के रूप में समझाने का प्रयास करें। ठीक है, तो आज का हमारा सेशन रहेगा lucent सामान्य ज्ञान के विविध सेक्शन से, जिसमें हम विश्व में प्रथम, ठीक है, विश्व में जो चीजें प्रथम हैं, व्यक्ति, स्थान और बहुत महत्वपूर्ण चीजें जो कुछ खोज या फिर इन्वेंशन रहे हैं, जैसे प्रथम नोबेल पुरस्कार, पहली बार चंद्रमा पे कौन गया, दूसरी बार चंद्रमा पे कौन गया, ऐसे कुछ बिंदुओं और पहलुओं की चर्चा करेंगे चित्रों और मानचित्रों के माध्यम से। आशा करेंगे कि ये सेशन आपको पसंद आएगा। आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो आपको हम नियमित रूप से लेके आते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन।
हेलो एवरीवन, तो शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला है अपना एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति। क्लियर? तो एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाला पहले व्यक्ति हैं अपने शेरपा तेंजिंग। ठीक है, शेरपा तेंजिंग और Edmund Hillary. Sherpa Tenzing actually Bharat और नेपाल में, भारत और नेपाल के थे। ठीक है, और एडमंड हिलेरी थे न्यूजीलैंड के। क्लियर? जैसे आप अपने, मैं आपको इस वीडियो में स्लाइड में दिखा रहा हूँ कि ये हैं शेरपा तेंजिंग, जिनको तेंजिंग नॉर्गे भी कहा जाता है, तेंजिंग नॉर्गे। ठीक है, also referred as the Sherpa Tenzing. ये नेपाली इंडियन थे, माउंटेनियर। ठीक है, यानी कि जो पहाड़ी, पहाड़ों में चढ़ाई करने वाले होते हैं। क्लियर? और इनके साथ थे, इनके साथ ही एडमंड हिलेरी। ठीक है, इन्होंने जो एवरेस्ट पे चढ़ाई की थी वो की थी 29 मई 1953 पे, यानी कि दुनिया में पहली बार 1953 में एवरेस्ट पे फतह हासिल की इन दो लोगों ने। कौन कौन? शेरपा तेंजिंग और एडमंड हिलेरी। क्लियर? तो इन दोनों को अपन याद रखेंगे कि एवरेस्ट पर शिखर चढ़ाई करने वाले जो पहले व्यक्ति थे वो कौन कौन थे? शेरपा तेंजिंग और एडमंड हिलेरी। क्लियर? ये इन दोनों की एक कंबाइंड पिक थी जो कुछ दिनों पहले आई थी नेट पे। तो एडमंड हिलेरी और शेरपा तेंजिंग। क्लियर? अगला है अपना उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति, ठीक है, उत्तरी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति रॉबर्ट पियरी। रॉबर्ट पियरी थे यूएसए के। और एक चीज और दिमाग में रखें, उत्तरी ध्रुव कहलाता क्या है, ठीक है, दक्षिणी ध्रुव कहलाता क्या है? तो उत्तरी ध्रुव अंटार्कटिका महाद्वीप और आर्कटिक महा, आर्कटिक क्षेत्र जो है अपना, और दक्षिणी ध्रुव, इस पे आप लोगों को बहुत कंफ्यूजन हो सकता है। क्लियर? तो इसके लिए आप एक ये स्लाइड देखते हैं। इस पे आप देखेंगे कि अंटार्कटिका, अंटार्कटिका क्षेत्र है साउथ पोल, ठीक है, यानी कि दक्षिणी ध्रुव। क्लियर? यानी कि दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका क्षेत्र कहलाता है। भारत किस क्षेत्र में है? तो आपको इस चीज़ के लिए दिमाग में रखना है कि जो अपना अंटार्कटिका क्षेत्र है वो साउथ पोल है, यानी कि दक्षिणी ध्रुव। क्लियर? और भारत किस को, गो, किस गोलार्ध में आता है ये भी आपको पता होना चाहिए, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में आता है। तो भारत से अंटार्कटिका नज़दीक पड़ेगा या आर्कटिक नज़दीक पड़ेगा? तो निश्चित है कि भारत और भारत का क्षेत्र और जो अपने अमेरिका का क्षेत्र है, इन दोनों में अलग-अलग का अंतर है। तो आपको ये याद रखना है कि अंटार्कटिका क्षेत्र जो कहलाता है वो है दक्षिणी ध्रुव। क्लियर? और इसके अलावा है नॉर्थ पोल, यानी कि आर्कटिक ओशन। आर्कटिक ओशन यानी जो है आर्कटिक का जो क्षेत्र कहलाता है वो उत्तरी ध्रुव कहलाता है। क्लियर? तो हम यहाँ पे जो बात कर रहे थे कि उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है, तो वो है रॉबर्ट पियरी और वो हैं यूएसए से। क्लियर? रॉबर्ट पियरी उत्तरी ध्रुव में पहुंचे थे 1909 में। क्लियर? 1909 में उन्होंने उत्तरी ध्रुव पे अपनी पहुंच सुनिश्चित कराई थी और समय था अपना 1909। क्लियर? ये थे कहाँ के? यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका के। क्लियर? तो अब आपको समझ में आया होगा कि उत्तरी ध्रुव क्या कहलाता है। उत्तरी ध्रुव मतलब आर्कटिक क्षेत्र और अंटार्कटिका का क्षेत्र मतलब दक्षिणी ध्रुव। Point clear? चलिए अगला देखते हैं। अगले हैं अपने दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति। तो उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले थे रॉबर्ट पियरी और दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले थे आमुंडसेन। क्लियर? आमुंडसेन थे नॉर्वे के। क्लियर? इसको आपको याद रखना है। और उन्होंने जो दक्षिणी ध्रुव की यात्रा की थी वो की थी अपने 1911 में। क्लियर? तो ये आपको याद रखना है कि 1911 में दक्षिणी ध्रुव की यात्रा की थी एमुंडसेन ने, और एमुंडसेन थे कहाँ के? नॉर्वेजियन थे, यानी कि नॉर्वे के थे। क्लियर? और इसी के साथ ही उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला आपको आएगा अब। क्लियर? तो उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला थी अपनी कैरोलिन मिकलसन, ठीक है। कैरोलिन मिकलसन उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला थी, याद रखेंगे, क्लियर। और दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला थी फ्रैन फ्रिप, क्लियर। तो उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली कौन सी प्रथम महिला हो गई आपकी? कैरोलिन मिकलसन, ठीक है। और दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला हो गई फ्रैन फ्रिप। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? रॉबर्ट पियरी। और दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे कौन? एमुंडसेन, क्लियर, ओके। अब अपन आते हैं पुस्तक मुद्रित करने, यानी कि पुस्तक का पब्लिकेशन करने वाला जो पहला देश था वो कौन था? चाइना, क्लियर। चीन, कागज का आविष्कार ही चीन से माना जाता है, इसलिए पुस्तकों को छापने के लिए भी पहला देश कौन सा था? चीन था, क्लियर। कागजी मुद्रा भी जारी करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन था, क्लियर। इसके अलावा ये भी याद रखेंगे सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा, यानी कि जो आजकल कंपटीशन एग्जाम पूरे दुनिया में होते हैं सिविल सेवा के लिए, सिविल सर्वेंट के लिए, तो वो भी शुरू करने वाला पहला देश कौन था? चाइना, क्लियर, ओके। अब याद रखेंगे इसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे जॉर्ज वॉशिंगटन, क्लियर। उन्हीं के नाम पे ही पहला जो अपना शहर जॉर्ज वाशिंगटन डीसी अमेरिका में शहर है, उन्हीं के नाम पे रखा गया है। तो जॉर्ज वाशिंगटन अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे, क्लियर, और ओके। इसके बाद आता है अपन ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री, क्लियर। तो ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री हैं अपने रॉबर्ट वॉलपोल। रॉबर्ट वॉलपोल का एक ये पिक्चर अपने पास उपलब्ध है, देखिए जरा, ये है रॉबर्ट वॉलपोल, ठीक है, इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री। इनका जो समय काल रहा थोड़ा सा देखेंगे अपन, 1721 से 1721 से 1742, ठीक है, 1721 से 1742 sir Robert Pole British politician थे जो उस समय के वास्तविक प्रधानमंत्री माने गए थे, क्लियर, ओके। अगला है अपना संयुक्त राष्ट्र महा संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव, ये थे त्रिगवेली, यानी कि त्रिगवेली थे कहाँ से? नॉर्वे, क्लियर। तो त्रिगवेली के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए, ये है त्रिगवेली, ठीक है। त्रिगवेली थे कहाँ से? एक्चुअली ये नॉर्वे से थे, क्लियर, नॉर्वे से थे त्रिगवेली। अभी हमने भी पढ़ा था कि दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति एमुंडसेन भी नॉर्वे से ही थे, क्लियर। तो त्रिगवेली थे जो 1946 से उन्नीस सौ बावन तक फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल थे कहाँ के? यूनाइटेड नेशन से। तो okay, 1946 to 1952 he was the first secretary general of United Nation. कहाँ के थे ये? नॉर्वे के। कई बार परीक्षाओं में ये आ भी चुका है, क्लियर, ओके। अगला है अपना कि शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश कौन सा था? तो शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश था अपना प्रसा। क्लियर? प्रसा जो शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश था, यानी कि शिक्षा को मूलभूत अधिकारों में शामिल करने वाला देश था अपना कौन सा? प्रसा। क्लियर? ओके। इसके बाद था प्रथम फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला प्रथम जो पहला देश था वो था क्या? उरुग्वे। क्लियर? इन शब्दों को याद रखेंगे क्योंकि ये आपके lucent में बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण भी हैं। क्लियर? और ये परीक्षाओं में अक्सर यदा कदा देखे जाते हैं। क्लियर? ओके। इसके बाद अपन लिखते हैं अगला, संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश। क्लियर? संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश था अपना United States of America. Clear? ये दुनिया का पहला लिखित संविधान भी है, ध्यान रखेंगे। संविधान निर्माण करने वाला पहला देश है यूएसए और ये दुनिया का पहला लिखित संविधान भी है। ठीक है, लिखित संविधान। ओके, जबकि ब्रिटेन का जो संविधान है वो लिखित नहीं है। क्लियर? ओके, अगला है अपना पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल। क्लियर? पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल थे मोहम्मद अली जिन्ना। क्लियर? पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल थे। ओके, अब आते हैं अपना गुट निरपेक्ष आंदोलन। गुट निरपेक्ष आंदोलन जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट एक समय पे चला था स्वतंत्रता के बाद नेहरू जी के ज़माने में, तो ये गुट निरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? बेलग्रेड में। क्लियर? तो थोड़ा सा इसके बारे में भी आपको जानना जरूरी है क्योंकि गुट निरपेक्ष आंदोलन शुरू हुआ था 1961 में। क्लियर? तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आप अपन ले लेते हैं। गुट निरपेक्ष आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था वो हुआ था बेलग्रेड में। ठीक है, बेलग्रेड 1961। क्लियर? बेलग्रेड कहाँ है? सर्बिया में। क्लियर? जो आप अभी भी जानते हैं। ओके, इसका जो मुख्यालय है यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का, कहाँ? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में। ठीक है, केंद्रीय जकार्ता में। क्लियर? वर्तमान में इसमें 120 सदस्य देश हैं। क्लियर? और 17 ऑब्जर्वर स्टेट हैं। क्लियर? तो ये आपको याद रखना है। 1961 में बेलग्रेड में नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट शुरू किया गया था। ओके, और नॉन अलाइनमेंट का मतलब क्या है? यानी कि जो विश्व का दो धड़ा था, एक अमेरिका का पक्ष, एक अपना यूएसएसआर का पक्ष। क्लियर? उस समय पे तो जो किसी भी पक्ष में शामिल नहीं हो रहा है उसको नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के लिए द्वारा कि आ, मतलब कि संगठन बनाने के लिए, एक अलग से रहने के लिए, अलग थलग रहने के लिए ये बना था, जिसको गुट निरपेक्ष कहा जाए, यानी कि जो किसी भी गुट में नहीं है। क्लियर? अगला है अपना चीन पहुंचने वाला प्रथम यूरोपियन। ठीक है, तो चीन पहुंचने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था? Marco Polo. क्लियर? भारत पहुंचने वाला पहला यूरोपियन कौन था? Vasco da Gama. क्लियर? तो ये आप याद रखेंगे, मार्को पोलो चीन पहुंचने वाला प्रथम यूरोपियन था। ओके, और अगला अपना है कि वायुयान से पहली उड़ान भरने वाले व्यक्ति कौन थे? राइट बंधु। ठीक है, तो राइट बंधु की कहानी आपने पहले भी सुनी हुई कि इन्होंने एक इंजन बनाया था जिसके, जिसको वो उड़ाने में सफल हुए थे। क्लियर। राइट बंधु के संबंध में मूवीज़ भी बनाई जा चुकी हैं। क्लियर। तो राइट बंधु वायुयान से पहली उड़ान भरने वाले व्यक्ति थे। ओके, विश्व में चारों ओर समुद्री यात्रा करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो Ferdinand Magellan. Clear. Ferdinand Magellan विश्व में के मतलब पृथ्वी की चारों तरफ से समुद्री यात्रा करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। क्लियर। इनके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं अपन। फर्डिनांड मैगलन थे अपने कहाँ के? पुर्तगाल के। क्लियर। तो पुर्तगाल के ये थे फर्डिनांड मैगलन। इन्होंने 1519 से 1522 के बीच में समुद्री यात्रा की, यानी कि पृथ्वी की गोलाई में इन्होंने यात्रा की थी। क्लियर। तो और एक चीज और भी याद रखेंगे आप कि इन्होंने जो सरकम नेविगेशन यानी कि पृथ्वी की गोलाई में समुद्री यात्रा की थी, क्लियर, तो इन्होंने अंतिम यात्रा अपनी कंप्लीट नहीं की थी, ये भी याद रखेंगे। क्लियर। क्योंकि इनकी जो मृत्यु थी वो 1521 में हो गई थी। फिर इनके बदले में एक व्यक्ति ने वहाँ से यानी कि फिलीपींस में इनकी मृत्यु हो गई थी। आगे इन्होंने चक्कर एक मग-, अ, मतलब एक व्यक्ति ने इनके बदले पे लगाया था, वो था जुआन सेबेस्टियन। ठीक है, तो जुआन सेबेस्टियन ने इनके बदले में लगाया था। तो पूरी ये यात्रा मानी जाती है कि फर्डिनांड मैगलन ने पृथ्वी का एक पूरा गोलाई चक्कर, अ, मारा था, जो एक सरकम नेविगेशन इन्होंने पृथ्वी का किया था। क्लियर। तो, अ, कब से कब किया था? 1519 से 1522। आपको तो सिर्फ ये नाम याद रखना है कि फर्डिनांड मैगलन विश्व के चारों ओर समुद्री यात्रा करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। क्लियर। ओके, अब ये मैगलन शब्द आया तो आप थोड़ा सा याद भी रख सकते हैं कि ये मैगलन एक्चुअली है क्या। ठीक है, तो मैगलन एक जलसंधि भी है, ध्यान रखेंगे कि मैगलन एक जलसंधि भी है। ठीक है, जो किसको किसको जोड़ती है? अटलांटिक महासागर को और प्रशांत महासागर को। Clear. Atlantic and Pacific Ocean को मैगलन की संधि जोड़ती है। ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए जो मैं पीडीएफ आपको दूंगा आप उसको स्टडी कर सकते हैं। क्लियर। अगला है अपना चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश। क्लियर। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश था संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि यूएसए। ठीक है, तो चंद्रमा पे मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन सा था? संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला है अपना कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष के प्रच-, अंतरिक्ष में प्रक्षेपण करने वाला प्रथम देश। क्लियर। कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजने वाला प्रथम देश कौन था? रूस। क्लियर। मानव भेजा पहली बार संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका ने, और अंत कृत्रिम उपग्रह भेजा रूस ने। क्लियर। ओके, अगला है अपना आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन। ठीक है, तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ यूनान में। क्लियर। तो आधुनिक ओलंपिक खेल का आयोजन पहला, अ, कहाँ हुआ? यूनान में। और ये कब हुआ था? क्लियर। ये एक अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्लियर, कि आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कब और कहाँ से शुरू हुआ? क्लियर। तो 776 ईसा पूर्व सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में आधुनिक ओलंप सॉरी मतलब जो प्राचीन ओलंपिक था वो सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। और अठारह सौ छियानवे में फिर यूनान के एथेंस शहर में आपको आधुनिक ओलंपिक खेलों का शुरुआत हुआ। तो जो प्राचीन ओलंपिक शुरू हुआ था वो सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में, क्लियर। लेकिन जो आधुनिक ओलंपिक है वो अठारह सौ छियानवे से शुरू हुआ यूनान के एथेंस शहर में, क्लियर, ओके। अगला है अपना चीन गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति। तो चीन गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति थे Sun Yat Sen, clear, clear, Sun Yat Sen, okay. अब उसके बाद अपना आता है प्रथम नगर जिस पर परमाणु बम गिराया गया। परमाणु बम हिरोशिमा शहर में गिराया गया था, जो है जापान में। और ये जापान शहर कहाँ पे है, सॉरी जापान में कब गिराया गया था? तो जापान में ये गिराया गया था 6 अगस्त, क्लियर, 6 अगस्त 1945 को पहला परमाणु बम हिरोशिमा में गिराया गया था। उसके बाद 9 अगस्त को गिराया गया था नागासाकी में। तो इन दोनों शहरों का नाम याद रखेंगे और समय के साथ, पहला गिरा था हिरोशिमा में, उसके बाद दूसरा गिरा था 9 अगस्त को नागासाकी में, क्लियर, ओके। अगला है अपना सर्वाधिक पशुओं वाला देश। तो सर्वाधिक पशुओं वाला देश है भारत, जहां सबसे ज़्यादा पशु जानवर पाए जाते हैं, क्लियर। विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय है, ओके। तो तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ है? पाकिस्तान में, वर्तमान में ये पाकिस्तान में है, क्लियर। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे कि प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? तक्षशिला विश्वविद्यालय, क्लियर, ओके। अगला है अपना चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति। चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति था, व्यक्ति थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग। उसके बाद अक्सर दिमाग में ये प्रश्न आता है तो दूसरे व्यक्ति कौन थे? तो दूसरे व्यक्ति थे बुज एल्ड्रिन, क्लियर। तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग 5 अगस्त 1930 को चंद्रमा पर उतरे थे। उसके बाद बुज एल्ड्रिन जनवरी 20, 1930 को चंद्रमा पे उतरे थे, क्लियर। तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग पहले थे और बुज एल्ड्रिन दूसरे थे। ये आपको अपने कॉमन सेंस से इसको दिमाग में याद रखना है, क्लियर। अगला है अपना अंतरिक्ष में तैरने वाले प्रथम व्यक्ति थे एलेक्सी लियानोव। ये तो कहाँ, ये कहाँ के थे? एलेक्सी लियानोव रूस के थे, ठीक है। एक जो पहले छूट रहा है वो है अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे मेजर यूरी गागरिन। ये भी थे कहाँ के? रसिया के, क्लियर। तो आपको याद रखना चंद्रमा पर उतरने वाले पहले व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग और अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे मेजर यूरी गागरिन, क्लियर। उसके बाद अंतरिक्ष में तैरने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? एलेक्सी लेनोव। कहीं कहीं पे एलेक्सी लियानोव भी नाम लिखा मिल सकता है आपको, क्लियर। अगला है अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष शटल या स्पेस शटल भी बोलते हैं। स्पेस शटल वो होता है जिसपे बहुत सारी चीज़ें एक आ, समग्र रूप से जुड़ी रहती हैं। ये रहा आपका स्पेस शटल, आप इसको देख करके समझ सकते हैं।
इसमें सारे पार्ट्स एक कंबाइंड रूप से लगे रहते हैं। इसी के अंदर अंतरिक्ष यात्री रहते हैं, उनके लिए अलग से कंपार्टमेंट, ईंधन और सारी टेक्निकल जो स्पेसिफिकेशंस हैं इस पे एक साथ लगाई जाती हैं। क्लियर? तो ये है अपना स्पेस शटल। क्लियर? ओके, अगला है अपना इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री। इंग्लैंड की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं Margaret Thatcher. Clear? Margaret Thatcher England की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। क्लियर? तो इस चीज़ को आपको याद रखना है। क्लियर? ओके, अगला है अपना किसी भी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, यानी कि किसी भी मुस्लिम देश की पहली महिला प्रधानमंत्री थी अपनी बेनजीर भुट्टो। बेनजीर भुट्टो थी कहाँ की? पाकिस्तान की। क्लियर? तो ये दो चीज़ आप याद रख सकते हैं। क्लियर? तो महिला प्रधानमंत्री कहाँ है? बेनजीर भुट्टो हैं, वो है कहाँ की? पाकिस्तान की। क्लियर? ओके, और अगला है उसके बाद अपनी विश्व में किसी भी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री। ठीक है, तो मुस्लिम देश की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? बेनजीर भुट्टो थी। क्लियर? जो थी पाकिस्तान की। और किसी भी देश की, यानी कि मुस्लिम देश के अलावा किसी भी देश की प्रधानमंत्री कौन थी? एस भंडारनायके, श्रीलंका। क्लियर? तो ये प्रश्न भी बहुत ज़्यादा आया हुआ है, ठीक है, जिसपे एस भंडारनायके का नाम पूछा गया है कई बार। ओके, अगला है अपना अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला, तो ये थी वेलेंटीना टेरेस्कोवा। ठीक है, इनका भी नाम परीक्षाओं में कई बार आ चुका है। वेलेंटीना टेरेस्कोवा रसिया की थी। क्लियर? इस चीज़ को अपने को याद रखना है। क्लियर? ओके, अगला है अपना एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला। क्लियर? तो एवरेस्ट पर पहुँचने वाले प्रथम पुरुष को तो हम बता चुके हैं आपको पहले ही, ठीक है, और दूसरे हैं अपने एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जो कि थी जुंको ताई बेई। क्लियर? ये कहाँ की थी? जापान की। ओके, अगला है अपना ब्रिटेन की पहली महारानी। क्लियर? ब्रिटेन की पहली महारानी का नाम आया है तो ये थी जेन। ओके, याद रखेंगे अपन जेन। महिला प्रधानमंत्री हमने बता चुका है पहले ही, मार्गरेट थैचर, जो इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री का भी नाम हमने बता दिया है, ठीक है, तो वो थे रॉबर्ट वालपोल। ओके, ठीक है, अगले हैं अपने संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रथम महिला सभापति। संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला सभापति थी अपनी कौन? विजया लक्ष्मी पंडित। ओके, विजया लक्ष्मी पंडित के बारे में आप गूगल पर सर्च कीजिएगा, आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें भी पता चलेंगी। ओके, अगला है अपना यूरोप, यानी कि सॉरी भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम यूरोपवासी। प्रथम यूरोपवासी भारत पर आक्रमण करने वाला था सिकंदर, ठीक है, जिसको आप इंग्लिश में सर्च करेंगे तो अलेक्जेंडर नाम से आएगा। क्लियर? तो इन्होंने भारत पे आक्रमण कब किया था? 326 बीसी में। क्लियर? ये फैक्ट भी आप याद रखेंगे। 326 बीसी में इन्होंने भारत पे आक्रमण किया था। क्लियर?
इसके बाद सिकंदर को जो जिसके साथ युद्ध हुआ था भारत के चैलेंज करते टाइम टाइम पे, तो वो थे कौन? पोरस। ठीक है, तो पोरस से युद्ध हुआ था और ये हाइडेस्पीस, हाइडेस्पीस का युद्ध भी माना जाता है जो 326 ईस्वी में होता है। ठीक है, तो हाइडेस्पीस का युद्ध हुआ था पोरस और सिकंदर के बीच में। क्लियर। इस पे और भी प्रश्न कई बनते हैं कि जब सिकंदर का भारत पे आक्रमण किया था तो भारत में किसका शासन था उस समय पे? तो उस समय भारत पे शासन था नंदवंश का। क्लियर, भारत का शासन, भारत पे शासन था नंदवंश का। कब? जब सिकंदर भारत पे आक्रमण किया था। एक प्रश्न ये भी आता है कि सिकंदर किस नदी को पार नहीं किया था? ठीक है, तो सिकंदर ने ब्यास नदी को पार नहीं किया था। क्लियर। और जो ये हाइडेस्पीच का युद्ध हुआ था पोरस और सिकंदर के बीच में, तो ये कहाँ हुआ था? झेलम नदी के किनारे। क्लियर, तो इसको भी आप याद रखेंगे। क्लियर, ओके। अगला है अपना विश्व के किसी भी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति। क्लियर, विश्व के किसी भी देश की पहली महिला राष्ट्रपति थी Maria Estela Rajabal. Maria Estela आप याद रख सकते हैं, अर्जेंटीना। विश्व के किसी भी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति प्रधानमंत्री कौन थी? आपकी भंडारनायके। क्लियर, एस भंडारनायके श्रीलंका की, मुस्लिम देश की थी बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान की। ठीक है, अब यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं राष्ट्रपति की, तो ये थी Maria Estela. Clear, Maria Estela. Okay, Antarctica पे पहुंच, अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुंचने वाली प्रथम महिला, प्रथम महिला Caroline Mikkelsen. Clear, Caroline Mikkelsen पहली महिला थी जो अंटार्कटिका महाद्वीप पे पहुंची। अंटार्कटिका महाद्वीप यानी कि साउथ पोल। क्लियर, ओके। अगला है अपना पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला प्रथम व्यक्ति। पृथ्वी का मानचित्र बनाने वाला पहला व्यक्ति था अनेक्सीमेंडर। क्लियर, अनेक्सीमेंडर की ये चित्र काफी चर्चा में रही है। ये है अनेक्सीमेंडर जिन्होंने पृथ्वी का पहला मानचित्र बनाया था। क्लियर, ओके। अगला है अपना विश्वकोश का संकलन करने वाला पहला व्यक्ति। ठीक है, तो विश्वकोश का पहला व्यक्ति एस्पेयोसिस, एस्पेयोसिस थे। ठीक है, एस्पियोसिप्स एथेंस के थे। क्लियर, तो एस्पियोसिप्स थे कहाँ के? एथेंस के। क्लियर, इन्होंने विश्वकोश का संकलन किया था। ठीक है, अब विश्वकोश क्या होता है, यानी कि जिनको इंसाइक्लोपीडिया बोलते हैं। ठीक है, इंसाइक्लोपीडिया का जो संकलन किया था पहली पहली बार वो थे एस्पियोसिप्स, वो थे एथेंस के। क्लियर, सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति थे Richard Voss. Clear, Richard Voss Everest पर सर्वाधिक उम्र में चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति थे। ओके, अगला है अपना विंबलडन ट्रॉफी। विंबलडन ट्रॉफी जीतने वाले प्रथम व्यक्ति थे, वो भी एशियन थे, आर्थर एस। ओके ओके, अब अपन आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जो Nobel prize first time award किए गए थे। क्लियर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और आगे परीक्षाओं में कई बार पूछे भी जाएंगे और पूछे भी जा चुके हैं। पहला था साहित्य का फर्स्ट नोबेल, ठीक है, यानी कि जो लिटरेचर में फर्स्ट नोबेल मिला था वो मिला था प्रुंधोसली को। क्लियर, प्रुंधोसली को आ, मिला था। ये एक्चुअली थे आ, अपने प्रोफेशन से तो इकोनॉमिस्ट थे, लेकिन इन्होंने साहित्य की रचना के लिए उस समय पे इनको प्रुंधोसली को नोबेल मिला था। ओके, अगला है अपना शांति के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार। शांति के क्षेत्र में पहले नोबेल पुरस्कार विजेता हैं हेनरी ड्यूनांट और फ्रेडरिक पासी। हेनरी ड्यूनांट को आप लोग सब जानते हैं। क्लियर, हेनरी ड्यूना हेनरी ड्यूनांट जिनको आप रेड क्रॉस के संस्थापक के रूप में भी जानते होंगे। क्लियर, अगला है अपना भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति हैं डब्ल्यू के रॉन्टजन। रॉन्टजन आप जानते हैं एक्स किरणों के खोजकर्ता रहे हैं। क्लियर, तो इनको इसी ही किरण के खोज के लिए डब्ल्यू के रॉन्टजन को नोबेल पुरस्कार मिला था प्रथम भौतिकी का, वो भी 1901 में। क्लियर, अगले हैं अपने रसायन विज्ञान के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता। ठीक है, तो ये थे J H Van't Hoff. Clear, J H want Van't Hoff रसायन विज्ञान के पहले विजेता थे नोबेल नोबेल पुरस्कार के, और इनको मिला था discovery of laws of chemical dynamics. ठीक है, यानी कि जो आयन होते हैं केमिकल्स के, ठीक है, तो उनकी गति का अध्ययन पहली बार किसने किया था? जे एच वेंट हॉफ ने, और इस चीज़ के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था कि आयनों में गति होती है, इस चीज़ को पहली बार जे एच वेंट ऑफ ने बताया था। ओके, अगला है अपना चिकित्सा विज्ञान। चिकित्सा विज्ञान में पहला नोबेल, चिकित्सा विज्ञान में पहला नोबेल काफ़ी इंटरेस्टिंग भी रहा है, क्योंकि इन्हें बच्चों के बच्चों के बचावकर्ता के रूप में भी जाना जाता है। Clear, E A E von Behring, A E von Behring को मेडिसिन का नोबेल मिला था पहला 1901 में, क्योंकि डिप्थीरिया, डिप्थीरिया का जो बीमारी थी उसके टीके की खोज, एंटीटॉक्सिन की खोज किसने की थी? ए ई वॉन बेहरिंग ने। क्लियर, ओके, तो इसलिए इन्हें सेवियर ऑफ चाइल्ड भी कहा जाता है, ए ई वॉन बेहरिंग, जिनको चिकित्सा का पहला नोबेल पुरस्कार मिला था। और ये कई बार परीक्षाओं में भी आया है कि डिप्थीरिया के टीके की खोज किसने की थी? Von Behring. ओके, अगला है अपना अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल। अर्थशास्त्र के प्रथम क्षेत्र में प्रथम नोबेल, ये प्रश्न ये आया है कई बार परीक्षाओं में वन डेज में कि कब आया। ठीक है, तो ये पहली बार अवार्ड हुआ था 1969 में। क्लियर, मिला किसको था? रेगनर फ्रिस और जॉन टिनबर्ग। जॉन टिनबर्ग और रेगनर फ्रिस को ये पहला नोबेल मिला था 1969 में। ठीक है, इन्होंने अप्लाइड डायनेमिक्स मॉडल का एनालिसिस किया था इकोनॉमिक प्रोसेस के लिए। क्लियर, अप्लाइड डायनेमिक मॉडल का इकोनॉमिक प्रोसेस में इन्होंने अध्ययन करके बताया था। इस चीज़ के लिए इन्हें पहला इकोनॉमिक्स का नोबेल मिला था 1969 के द्वारा। क्लियर, ओके। इसके बाद है अगला, इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम महिला। ठीक है, अब देखिए इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम महिला थी गर्टरूड एडरले। ठीक है, तो ये थी विश्व की प्रथम गर्टरूड एडरले। कई बार परीक्षाओं में ये आया है कि इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी, तो वो थी आरती साहा। क्लियर, आरती साहा पहली भारतीय थी जिन्होंने इंग्लिश चैनल को पार किया था। ठीक है, आरती साहा। ओके, अगला है ऐच्छिक मृत्यु का अधिकार प्रदान करने वाला विश्व का प्रथम देश, तो वो है नीदरलैंड। नीदरलैंड, हॉलैंड। क्लियर, पुराना हॉलैंड, इसको अब नीदरलैंड बोलते हैं। बैंक नोट जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? स्वीडन। क्लियर, तो कागज के नोट पहले जारी करने वाला कौन था? चाइना। और बैंक नोट जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? अपना स्वीडन। उसके बाद है अपना रोबोट सोफिया। सोफिया रोबोट काफ़ी चर्चा में रही है। इसको पहली बार देश ने नागरिकता दी थी, वो था अपना सऊदी अरेबिया। ठीक है, तो सोफिया यानी कि रोबोट को नागरिकता देने वाला प्रथम व्यक्ति, प्रथम देश था अपना सऊदी अरेबिया। क्लियर, आज के इस सेशन में इतना ही। अगले अन्य चैप्टर के जिस पे अपन विश्व में सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे ऊंचा, ठीक है, इससे संबंधित सेशन अगला रखेंगे अपन। ठीक है, ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now, now. Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now.